Hello everyone, it's me sir और आप सभी का ड्रैगन मास्टर के और एक एपिसोड में स्वागत है। जैसा कि पिछले वाले एपिसोड में हम लोगों ने देखा था, यंग मास्टर जाओ मिंगलिंग मिस नैन के साथ एंशिएंट आइसबोर्न सिटी के एक बहुत ही अजीब सा स्पेस एंड टाइम से जुड़ा हुआ एक रुइंस के अंदर जाते ही दोनों को ही अचानक से एक बहुत ही मिस्टीरियस सा टेम्पल दिख जाता है और इसी मिस्टीरियस टेम्पल के अंदर से एक बहुत ही मधुर सा संगीत सुनाई दे रहा था। तो तभी मिस नैन कह उठते कि ये म्यूजिक ये म्यूजिक तो उसके मॉम की है।
अभी आ गए।
तो एपिसोड के स्टार्टिंग में जाओ को दिखाया जाता है जो तो अभी अपने सासू माँ का नाम सुनते ही चौंकते हुए सोचते हैं कि क्या ये म्यूजिक मिस नैन के मॉम की है, यानी कि इसका मतलब तो एक ही है कि मिस नैन और मेरी बेबी यूनजी दोनों ही इसी एंशिएंट आइसबोर्न सिटी से है। और इसी के साथ जाओ तो अभी मिस नैन से ये पूछ उठते हैं कि मिस नैन क्या इसका मतलब ये हो सकता है कि एंशिएंट आइसबोर्न सिटी में आप लोगों का कोई रिश्ता था, जिसपे तो मिस नैन कह उठते हैं कि अरे बेवकूफ ऐसा कैसे हो सकता है, वैसे भी सिंगजो या फिर यूनजी ने इसके बारे में तुम्हें क्या कुछ नहीं बताया, जिसपे तो बेचारा जाओ खांसता हुआ कहता है कि ना ना उन दोनों ने तो मुझे कुछ नहीं बताया, तो अगर हो सके आप ही मुझे कुछ बता दीजिए ना। तो मिस नैन थोड़ा सा उदास होते हुए कह उठते हैं कि एंशिएंट आइसबोर्न सिटी के अंदर हम लोगों का कोई रिश्ता तो नहीं था, और हाँ तुम ये जो एंशिएंट रुइंस देख रहे हो ये तो इस सिटी से भी पहले यहाँ पे रहा करता था, और रही बात हम लोगों के मॉम के बारे में तो उसके बारे में तो किसी को भी अच्छे से पता नहीं है। इस एंशिएंट आइसबोर्न सिटी के बारे में तो हम लोगों को सिर्फ एक ही चीज पता है कि एक दिन अचानक से एंशिएंट आइसबोर्न सिटी में एक बहुत ही बड़ा सा कांड हो गया था,
जिसके बाद उन बेचारे लोगों को हम लोगों के मॉम ने इस सिटी के अंदर रहने का इजाजत दिया था।
और ये जगह ये जगह अतीत में cultivation के लिए बहुत ही अच्छा था, इसीलिए और डर के वजह से बाकी सारे एंशिएंट आइसबोर्न सिटी के लोग यहाँ पे फोर्ट्रेस बना के रहने लगे। जो सुनते ही तो जाओ अचानक से पूछ उठते हैं क्या मिस नैन ये लोग इस फोर्ट्रेस का मदद से लिनचोन को अपने काबू में करना चाहते थे, जिसपे तो मिस नैन हाँ कहती है। और इसी के साथ मिस नैन ये कह उठती है कि एंशिएंट आइसबोर्न सिटी के अंदर जो सब लोग तब रह गए थे वो सब धोखेबाज मेरी मॉम के ऊपर बदला लेना चाहते थे, और इसका तो सबसे आसान तरीका था उसकी बच्ची यानी कि हम लोग, इसीलिए हम दोनों को बचाने के लिए मॉम अपने आप को सेक्रीफाइस करके दोनों को मिस यूसा और सिंगजो के अंदर डाल दी थी। अभी तक तो सब कुछ ठीक ही था, लेकिन वो वेबो ली यांग यानी कि ये अपने पापा के बारे में यहाँ पे बात कर रही है जो डायनेस्टी के पावर से डरता था, इसीलिए तो उसने लियोन्जी को प्रिजन के अंदर डाल दिया था। और आखिरकार ये सब कुछ सुनने के बाद जाओ को पता चलता है कि मिस नैन और उसके बाकी सारे सिस्टर अभी किस किस चीज के अंदर से गुजर रहे हैं। और इसी के साथ जाओ तो क्या उठता है कि तुम लोगों के साथ अतीत में पता नहीं क्या कुछ ना हो सका है, लेकिन अगर मेरा शॉर्ट cultivation का क्यू नष्ट ना होता तो मैं जितना हो सके तुम लोगों का मदद करता, पर अभी मेरे यानी कि जाओ मिंगलिंग के पास पावर है और मेरे होते हुए मैं तुम चारों के ऊपर किसी तरीका का भी आँच नहीं आने दूंगा। जाओ तो यहाँ पे इतना अच्छा अच्छा मीठा मीठा बात कर ही रहा था, पर तभी ना इन दोनों को ही तो किसी का चिल्लाने का आवाज सुनाई देता है, जहाँ पे तो देखने के बाद पता चलता है कि अरे ये तो वही बच्चा है जिसके पास से जाओ ने cultivation फ्रूट चुराया था, जो तो अभी रोते हुए कहता है कि जाओ मिंगलिंग जल्दी करो, जल्दी करके अपने अजूर ड्रैगन को बुलाओ, मेरे पीछे एक बहुत ही बड़ा सा आध गोश लगा है और ये इतना ही पावर है इसके सामने कोई नहीं बचा, यहाँ तक कि इसके हाथों में ग्रैंड एल्डर भी मर चुका है। जो सुनते ही तो मिस नैन क्या उठते हैं कि अरे बच्चे क्या बकवास किए जा रहे हो, वैसे भी यहाँ पे आठ घोष कहाँ से आ सकता है। पर बच्चों भी इतना ही डर चुका था, वो तो मिस नैन को इग्नोर करता हुआ अभी तक जाओ से ही कह रहा था कि जाओ क्या हुआ, झटपट करो, झटपट करके अपने अजूर ड्रैगन को बाहर निकालो। दूसरी ओर तो जाओ इस बच्चे को देखने के बाद अभी अपने मन में ये सोच रहा था ये मिंगजी का बच्चा यहाँ पे क्या कर रहा है? मेन फोर्स को छोड़ के सबसे पहले यहाँ पे है। इसका मतलब तो इस जगह के बारे में बच्चों को कुछ ना कुछ जरूर पता है। और ये सब कुछ सोचने के बाद जाओ तो मिंगजी से कहता है कि मिंगजी मैं तुम्हें बचा तो सकता हूँ, लेकिन इसके बदले तुम मुझे क्या दोगे? जिस पर तो मिंगजी अभी खुश होता हुआ कहता है कि जाओ अगर तुम मुझे आज यहाँ पे बचाते हो तो मैं ना तुम्हें एक बहुत ही गहरा राज के बारे में बता सकता हूँ।
और
इसी के साथ मिंगजी तो जाओ से कहता है कि जाओ क्या तुम्हें ग्रेस के बारे में पता है? देखो तो मैं यहाँ पे क्या ही बके जा रहा हूँ, वैसे भी तुम जैसे एक लोअर रेलम के मॉर्टल को ग्रेस के बारे में क्या ही पता होगा। और अभी तो अपने बारे में इतना सारा तारीफ सुनने के बाद जाओ तो इतना गुस्सा हो जाता है जो तो गुस्से का मारा अभी मिंगजी को कूटना स्टार्ट कर देता है। बेचारा मिंगजी आखिरकार पीट जाने के बाद रोता हुआ कहता है कि अरे पीट क्यों रहे हो, मैं बताता हूँ ना। इसी के साथ मिंगजी कह उठते हैं कि मैं ग्रेस के बारे में तुम्हें क्या ही बताऊँ। गेट को क्रॉस करने के बाद जब कोई गॉड का जन्म होता है तभी इस जैसे लोअर रिलेम में ग्रेस का अनुभव होता है। पर अगर मैं इसे सिंपली बताना चाहूँ तो तुम इसे ब्लेसिंग भी कह सकते हो और ये ब्लेसिंग हर एक के लिए अलग अलग सा होता है। जैसा कि मानो इस ग्रेस के ब्लेसिंग के बाद किसी को यहाँ पे बहुत ही पावरफुल से एक ड्रैगन अंडा मिल सकता है या फिर किसी को एक हेवनली आर्मर भी मिल सकता है या फिर ऐसा भी हेवनली पिल मिल सकता है जिसे खाने के बाद तुम सीधा गॉड लेवल में पहुंच जाओगे। और इसी के साथ थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर तो बच्चू जी जाओ और मिस नैन को उसी घोष के अड्डे में ले आ चुका था, जहाँ पर तो रॉयल क्लैन के साथ साथ बहुत सारे जाओ क्लैन के मेंबर भी यहाँ पे मरे पड़े हुए थे।
पर तभी तो जाओ और मिस यूनजी को थोड़ी दूर में एक बहुत ही बड़ा सा चमकीला आग दिख जाता है।
और थोड़ी देर बाद ही तो उसी आग का मालिक यानी कि मिंगजी जिस आर्ट घोष से भाग रहा था वो भी तो यहाँ पे आ जाता है, जिसे तो देखता हुआ अब जाओ क्या उठते हैं कि क्या ये कोई इमोर्टल आर्ट गोष्ट है। तो बच्चू जी यानी कि मिंगजी तो क्या उठते हैं कि हाँ ब्रदर जाओ यही है, इसी ने तुम्हारे ग्रैंड एल्डर का कत्ल किया था और इसके आग में ही हम लोगों के ग्रेस का चाबी है, तो जाओ जाके इसे झटपट करके मार के वो चाबी वापस ले लो।
तो
तो यहाँ पे मिस नैन क्या उठते हैं कि अरे जाओ ये तो सच्ची में बहुत ही डरावना है। पर जाओ का तो यही कहना था कि ये तो सिर्फ एक मामूली सा आर्ट गोष्ट है, इसके साथ तो मैं आसानी के साथ ही लड़ सकता हूँ। और यहीं पर तो इन दोनों के पीछे बेचारे मिंगजी को दिखाया जाता है जो तो दोबारा से जाओ से पिट चुका था। और यहीं पर तो जाओ को हंसता हुआ दिखाया जाता है जो तो अपने मन में अभी यही सोच रहा था कि इस इमोर्टल आर्ट गोष्ट का पावर तो आर्ट है और मेरे पास तो कोई ऐसा है जो आर्ट के पावर को बहुत अच्छे से मेंटेन कर सकता है। और इसी के साथ जाओ तो अपने फेरी गॉडेस यानी कि नुआ ड्रैगन को बाहर निकल लेता है और जो तो बाहर आते ही सीधा जाके उस आर्ट घोस्ट का जो पावर सोर्स था उसे रुका देता है। जो देखता हो तो जाओ क्या उठता है कि नुआ बेबी इस आर्ट के डिब्बे के ऊपर जादू चलाओ और हाँ देखना ये घोस्ट अपने आप को हेल्प ना कर पाए। दूसरी ओर तो जाओ का ये अंदाज देने के बाद मिंगजी अभी ये समझ चुका था कि जाओ ही तो वो चोर है जिसने बेचारे का cultivation फ्रूट चुराया था। जो समझते ही तो बच्चे भी चिल्लाता हुआ क्या उठता है कि तुम ही तो वो हो जिसने मेरा तभी ना जाओ तो यहाँ पे डरावने तरीके से क्या उठते हैं कि हाँ मेरे प्यारे बच्चे मैंने ही तुम्हारा cultivation फ्रूट चुराया था, तो क्या इससे तुम्हारा कोई ऐतराज है? जिस पे तो मिंगजी डरता हुआ क्या उठते हैं कि नाना भैया तुमने तो अच्छा ही किया था। और इसी के साथ जाओ तो अभी उसे आध गोलेम के साथ लड़ाई करने के लिए अपने मोहन का भी बाहर निकल लिया था। पर तभी तो जाओ को भी कोई पीछे से रुकाता हुआ क्या उठते हैं कि बच्चे क्या तुम ही हीरो के कातिल हो? पर जाओ तो उल्टा उसे दादी जी से पूछ उठते हैं कि अरे दादी जी तुम कौन हो और आखिरकार इस डरावने जगह पे तुम क्या कर रही हो?
तो दादी जी तो क्या उठते कि मैं
मैं तो एक साधारण से माली हूँ और हाँ मैं कभी कभार यहाँ पे कल्टीवेटर के साथ खेल भी लेती हूँ, पर तुम मेरा नाम जान के क्या ही करोगे, वैसे भी तुम जैसे पता नहीं कितने बच्चों को मुझे मारना पड़ा है, इसलिए बचना है तो यहाँ से चले जाओ। जिस पे तो जाओ अभी अपने मोहन को पावर अप करते हुए कहता है कि दादी जी अपना नाम बता दीजिए ना, वैसे भी सामने जाने के बाद अगर कोई मुझसे ये पूछे कि बच्चे क्या तुम ही उस साधारण से माली का कातिल हो तो मैं क्या करूंगा। पर जाओ को ऐसे बिहेव करते हुए देखने के बाद तो दादी जी का गुस्से का पारा चढ़ जाता है, जो तो अभी जाओ को धमकाता हुआ क्या उठता है कि बच्चे तुम्हें पता भी है कि मेरा डिवाइन पावर क्या है। जिस पे तो जाओ हंसता हुआ कहता है कि अरे दादी जी आपका डिवाइन पावर जानकर मैं क्या ही करूंगा, वैसे भी मेरा हर एक ओपोनेंट तो मुझसे कुछ ज्यादा ही कमजोर होता है।
तो
दादी जी तो अभी हंसता हुआ कहता है कि बच्चे तुम्हें पता नहीं लेकिन मैं एक नेक्रोमैंसर हूँ, और नेक्रोमैंसर के नाम से तो जाओ और मिस नैन दोनों ही चौंक जाते हैं, क्योंकि पहली बार इन लोगों का सामने एक नेक्रोमैंसर से जो हो रहा है। जो देखते हो तो फिर दादी जी हंसता हुआ कह रहे हैं कि अरे बच्चे क्या हुआ, डर गया ना, वैसे भी मेरे हाथों मरने के बाद तो तुम्हारा हालत और भी बुरा हो जाएगा। और इसी के साथ दादी जी तो अपने पावर के मदद से इस सेमेंट्री के अंदर जितने सारे बंदे मरे हुए थे सबको ही जिंदा कर देते हैं, और इन सब के अंदर तो जाओ क्लैन का ग्रैंड एल्डर भी था। और ये सब कुछ होता हुआ देखने के बाद मिस नैन तो जाओ से कहती है कि जाओ झटपट करके तुम जाके उस दादी जी का खेला खत्म कर दो, मैं तब तक इस सबको देख लेती हूँ। और ये कहते ही तो मिस नैन अपने फायरी क्रिलिन ड्रैगन को बाहर निकलते हुए सबको जलाना स्टार्ट कर देती है। और दूसरे ओर तो जाओ मोहन को लेकर चला गया था उस दादी जी का खात्मा करने के लिए, पर वो दादी जी बुढ़ी होने के बावजूद भी जाओ का इस हमले को तो आसानी के साथ डॉज कर लेती है। जो तो अभी जाओ से क्या उठते हैं कि बच्चे तुम्हें क्या लगा था कि तुम्हारे इस जंग लगे हुए से ब्लेड से मेरा कुछ हो भी सकता है। और अभी तो अपने बारे में इतना तारीफ सुनने के बाद खुद मोहनलाल भी गुस्सा हो जाता है। अभी तो जाओ भी उसे दादी जी के ऊपर सोल पियर्सिंग शॉट से एक के बाद एक हमला करना स्टार्ट कर देता है। जो देखते हो तो अभी दादी जी का जो आर्ट घोस्ट था वो भी झटपट करके दादी जी को बचाने के लिए आ जाता है, पर वो आर्ट घोस्ट भी कहाँ ही जाओ से बचने वाला था, जिसका सामना करने के लिए तो अभी जाओ अपने डेविल लाल को बाहर निकल लेते हैं। पर डेविल लाल यहाँ पे तो सिर्फ अपने पूंछ को ही बाहर निकलते हुए उसके पूंछ में जो लैंटर्न का टुकड़ा था उसी के मदद से उस इविल घोस्ट को एक जो दे मारता है ना, बेचारे आर्ट इमोर्टल घोस्ट का खेला तो वहीं पर ही खत्म हो जाता है। पर चौंकने के बाद तो ये था कि वो आर्ट इमोर्टल घोस्ट मरते ही उसके अंदर से पता नहीं कितने सारे यहाँ पे इविल आईलेस क्रिएचर बाहर आ जाते हैं।
और
अभी तो अपना भांडा फूटते हुए देखने के बाद दादी जी भी भागता हुआ सोचते हैं कि उसे नहीं लगा था कि जाओ बच्चा इतना ही पावरफुल निकलेगा। दूसरी ओर तो ये सब कुछ देखने के बाद जाओ तो अभी इतना समझ चुका था कि ये दादी जी कोई नेक्रोमेंसर नहीं है, जो तो यहाँ पे आईलेस इविल ड्रैगन की मदद से सब कुछ कंट्रोल कर रही थी। और इसीलिए तो जाओ अभी मोहनलाल से कहता है कि जाओ मोहनलाल जाके इन क्रिएचर को अपने आग से जला दो। और दूसरी ओर तो वो खुद डेविल लाल के साथ उसी बुढ़ी अम्मा को मारने के लिए निकल जाता है। और ये फिर तो अपने मास्टर जाओ के बाद सुनते ही मोहन भी वो जो आईलेस इविल ड्रैगन थे उन लोगों के ऊपर हमला करना स्टार्ट कर देता है। पर इस बार का ये जो आईलेस इविल ड्रैगन था ये कुछ अजीब सा था, जिसके बारे में हम लोगों को ये बताया जाता है कि ये एक म्यूटेटेड डेविल आर्थ होमलेस ड्रैगन था, जो तो मोहन के चंगुल से भाग के सीधा वो जो बड़ा सा रिजिड कमांडर का स्टैचू था उसी के तरफ जाना स्टार्ट कर देता है। और देखते ही देखते वो आर्टलेस इविल ड्रैगन तो अभी उसी स्टैचू के अंदर घुस जाता है। और ये देखने के बाद ही हम सबको तो अभी ये पता चल ही चुका होगा कि आगे क्या होने वाला है। पर बेचारे मोहन को कहाँ कुछ पता था जो तो अभी स्टैचू को हिलते हुए देखने के बाद सोच उठता है कि अरे ये पत्थर का स्टैचू आखिर हिल क्यों रहा है। दूसरे ओर तो जाता हुआ जाओ भी ये सब कुछ देख रहा था, जो तो अभी ये देखने के बाद कह उठता है कि ये क्रीचर अभी ये जो कमांडर है इसके अंदर घुसने के बाद तो पहले वाला अर्थ गॉड से भी ज्यादा पावरफुल बन चुका है। और हाँ यही तक था, इसी के साथ ये वाला एपिसोड होता है खत्म। अगर आप लोगों को ये वाला एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलना। और पता नहीं मेरे इस मोबाइल के साथ काइनमास्टर का क्या ही दुश्मनी है, हर बार ये जब पोस्ट कर देता हूँ ना यूट्यूब में पोस्ट करने के बाद ही एक दो ऑडियो पता नहीं कैसे ना कैसे यहाँ पे बिगड़ रहा है, पर पता नहीं यहाँ पे एडिट करने के वक्त तो सब ठीक ही रहता है।